ये बात सन 1925 की है। असम के एक कार्यक्रम में एक महिला को महिलाओं की शिक्षा के महत्व पर बोलने के लिए बुलाया गया। जब उस महिला ने देखा कि वहाँ पर महिलाएं पुरुषों से अलग बांस के एक बने पर्दे के पीछे बैठी थी, तो उससे रहा ना गया। उन्होंने तुरंत माइक पकड़ा और उस पर जोर से ललकारते हुए कहा, अरे तुम सब पीछे क्यों बैठी हो, यहाँ आगे आकर बैठो। उनकी बात सुनकर बांस के पर्दे के पीछे बैठी महिलाएं आगे आकर बैठ गईं। माइक पर बोलने वाली उस महिला का नाम था चंद्रप्रभा सैकियानी। उन्होंने असम में सदियों से चली आ रही पर्दा प्रथा को ख़त्म करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आज की इस वीडियो में उन्हीं के बारे में। चंद्रप्रभा सैकियानी का नाम असम की समाज सुधारक, स्वतंत्रता सेनानी, लेखिका तथा महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली के रूप में जाना जाता है। इनका जन्म 16 मार्च 1901 को असम के कामरूप जिले के दोइसिनगिरी गांव में हुआ। 11 भाई बहनों में वह 7वें स्थान पर थीं। चंद्रप्रभा में बचपन से ही पढ़ने की बहुत ललक थी और उन दिनों लड़कियों के लिए अलग से स्कूल नहीं था, सिर्फ लड़के ही स्कूल जा सकते थे। इसलिए वह अपनी बहन के साथ कई किलोमीटर दूर तक पैदल चलकर कमर तक कीचड़ में लथपथ होकर लड़कों के स्कूल जाती थी। स्कूल से लौटने पर वह अपनी गांव की लड़कियों को इकट्ठा कर वह सब सिखाती थी जो खुद उन्होंने स्कूल में सीखा था, और उस समय उनकी उम्र सिर्फ 13 साल थी। एक बार उस इलाके के स्कूल सब इंस्पेक्टर की निगाह उन पर पड़ी और वह उनकी इन कोशिशों को देखकर बहुत खुश हुए और फिर उन्हें नावगांव मिशन स्कूल में पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप मिली। लेकिन उन दिनों उन्हीं लड़कियों को प्रवेश मिलता था जो ईसाई धर्म अपनाती थीं। उन्होंने इस नियम का जमकर विरोध किया और उनका यह विरोध रंग लाया। अब स्कूल अथॉरिटीज़ ने सभी धर्मों की लड़कियों को प्रवेश के साथ साथ सारी सुविधाएं भी प्रदान की। चंद्रप्रभा सैकियानी नागांव के एक स्कूल में शिक्षिका के तौर पर काम करती थीं और बाद में उन्होंने तेजपुर के एक स्कूल की हेडमिस्ट्रेस के तौर पर भी काम किया। तेजपुर में उनका संपर्क ज्योति प्रसाद अग्रवाल तथा अमीय कुमार दास जैसे दिग्गजों से हुआ। 1918 में उन्होंने असम छात्र सम्मेलन के एक सत्र में अफीम सेवन के बुरे प्रभावों तथा उन पर प्रतिबंध लगाने को लेकर एक बड़े जनसमूह के आगे अपनी बात रखी और यह पहला मौका था जब कोई असमी महिला इतने बड़े जनसमूह को संबोधित कर रही थी।
उनके विवाह के लिए उनके माता पिता ने एक उम्रदराज व्यक्ति को चुना, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया और एक असमी लेखक से संपर्क में आई। वह लेखक समाज में सदियों से चले आ रहे कास्ट सिस्टम को चुनौती देने, चंद्रप्रभा को अपनी पत्नी के रूप में कबूलने तथा अपने अजन्मे बच्चे को अपनाने की हिम्मत नहीं कर पाया तथा अपने परिवार द्वारा पसंद की गई दूसरी लड़की से विवाह कर लिया। ऐसे हालात में हम सिर्फ कल्पना ही कर सकते हैं कि जहां महिलाएं पर्दे में घर की चार दीवारी में कैद रहती थीं, सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में उनकी भूमिका ना के बराबर थी, उस दौर में ऐसे हालातों की मारी महिलाओं की क्या हालत होती होगी। चंद्रप्रभा ने ऐसे हालातों में भी उस बच्चे को जन्म देने तथा अकेले ही उसका पालन पोषण करने का निश्चय किया। उनकी निजी ज़िंदगी के संघर्षों ने उन्हें अन्य महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ने का बल दिया और उन्होंने कुछ क्रांतिकारी कदम भी उठाए। उन्हीं में से एक था हाजो में हयाग्रीवा महादेव मंदिर में जाति, लिंग और वर्ग के भेदभाव के बिना प्रवेश के लिए संघर्ष। महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित होकर वह स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ी और इसमें भाग लेने के लिए वह 3-4 बार जेल भी गईं, लेकिन जेल की चार दीवारी भी उनका जुनून कम ना कर सकी। कहीं भी अन्याय होता देख उनका विद्रोही चरित्र सामने आ जाता। बाल विवाह, बहु विवाह, अस्पृश्यता तथा अन्य सामाजिक बुराइयों के खिलाफ उन्होंने बोला भी और लिखा भी। उनके व्यक्तिगत अनुभवों ने उन्हें विधवाओं के अधिकार, बिन ब्याही माओं के अधिकार तथा महिलाओं पर हो रहे अन्य शोषण उत्पीड़न के खिलाफ संघर्ष करने की प्रेरणा दी। 16 मार्च 1972 को अपने 72वें जन्मदिन पर ही उन्होंने अंतिम सांस ली। उनकी मृत्यु के थोड़े समय बाद ही भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री से नवाजा और 2002 में उनके सम्मान में एक डाक टिकट जारी किया। उनकी ज़िंदगी पर एक उपन्यास Abhiyatri one life many rivers Assam की एक जानी मानी उपन्यासकार निरुपमा बोरगोहेन ने लिखा है। उस समय के हिसाब से ChandraprabhaSaikiani ने जो भी किया वह सब असंभव सा लगता है। उन्होंने समाज के लिए जो योगदान दिया उसे भुलाया नहीं जा सकता। तो मैं सीमा मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए विदा।